हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? RAM JI KI PATHSHALA में आपका बहुत बहुत स्वागत है। उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे और आपकी तैयारी बहुत ही बढ़िया ढंग से चल रही होगी। हमेशा निराशाओं के समंदर में डूबे हुए आप और आप लोगों को उस निराशा के समुंदर से बाहर निकालने के लिए एक आशा की किरण या आशा की लहर आज यूपी ट्रिपल एस सी ने कृपा करके दे दी। कल ही मैं मतलब बोल रहा था कि कोई भी चीजें नहीं हो रही हैं और आज ही आपके वन दरोगा जो भर्ती है, जो 701 पद हैं, उनका सिलेबस जारी कर दिया गया है, उसका पैटर्न जारी कर दिया गया है। पूरा का पूरा सिलेबस, पूरा का पूरा पैटर्न वही है जो RAM JI KI PATHSHALA ने आपको पहले से बताया था। ये आप जाकर के पहली वीडियो में देख सकते हैं। मैंने आपको बताया था कि ना हिंदी रखने वाला है, ना जीएस रखने वाला है, ना रीजनिंग रखने वाला है, ना मैथ रखने वाला है। स्पेशल सब्जेक्ट रखेगा जो वन विभाग के अकॉर्डिंग रहेगा, जिसमें वन विभाग से संबंधित पॉलिसीज, उसके एक्ट्स या उससे संबंधित जानकारी, वही चीज आपसे पूछी जाएंगी। आज से पहले यूपी में वन दरोगा के लिए कोई भी प्रतियोगात्मक परीक्षा आयोजित नहीं कराई गई थी। पूरा का पूरा प्रोसेस चल रहा था, सारी चीजें बातें। आज पूरा का पूरा एक छोटी सी वीडियो में पूरा का पूरा सिलेबस डिस्कस करेंगे और मैं अब सिलेबस आ गया तो आपको आगामी वीडियो में यह भी बताता चलूंगा कि किस तरह से आपको तैयार करना है, कैसे तैयार करना है। और आप सबको पता है कि स्पेशल सब्जेक्ट पढ़ाने में, ठीक है, जीएस वाले मास्टर की महारत ही होती है। मैंने मूल विधि को इतना जबरदस्त तरीके से पढ़ाया था, जिसने पढ़ा होगा उसको पता होगा कि उसके कितने अच्छे मार्क्स आए हैं। और उसी तरह से मिलता जुलता कानून संबंधी कुछ जीएस का टॉपिक, उसी से मिलता जुलता पर्यावरण संबंधी टॉपिक, पूरा का पूरा सिलेबस आपका दिया गया है। कुल मिला के 25-26 टॉपिक हैं, उन टॉपिक्स को देखते हैं और आ, पूरा पैटर्न समझते हैं। साथ में आज एक आ, मतलब मैं आपको घोषणा कर रहा हूं, घोषणा यह है या कुछ भी गुड न्यूज कह, कह लीजिए आप, या कोई भी जानकारी आप कह लीजिए, ये पूरा का पूरा सिलेबस है, ये RAM JI KI PATHSHALA आपको कराने जा रहा है, ठीक है। और क्योंकि अब इसमें आ, बिल्कुल नया सब्जेक्ट है, बहुत ज़्यादा इसमें चीज़ें हैं, आ, बहुत क्रिटिकल टॉपिक भी हैं इसमें, तो उनको बहुत मेहनत से आपको कराना होगा, उनकी सब चीज़ें आप तक पहुंचानी होंगी। तो इसका जो पूरा का पूरा सिलेबस है, जो 26 टॉपिक आपके पूरे के पूरे हैं, इनका एक कोर्स मैं आप सब सबके सामने बहुत जल्दी लेकर के आऊँगा और इसकी कुछ ना कुछ धनराशि मेरे द्वारा रखी जाएगी, क्योंकि RAM JI KI PATHSHALA के अब जो खर्चे हैं भाई, सच में वो निकलने थोड़े से मुश्किल हो गए हैं। तो उन चीज़ों को मेंटेन करने के लिए, और आप लोग अगर ठीक से मतलब आप लोग सहयोग भी करेंगे, सब चीज़ होगी, तो जल्दी ही फिर जो भी धनराशि इकट्ठी होगी उस धनराशि से क्या होगा, आप लोगों के लिए डिजिटल बोर्ड की भी व्यवस्था होगी, नहीं तो अपना डिजिटल स्क्रीन छोटे वाला जिंदाबाद है ही। आपको इतने बढ़िया तरीके से मैं सारी चीजें करा दूंगा कि आपका एक भी प्रश्न छूटने नहीं दूंगा, इतनी मेरी गारंटी है। साथ में प्रैक्टिस भी करेंगे इसकी, और आ, मतलब आ, डेली बेसिस पे प्रैक्टिस भी रखेंगे इसकी, या दो दिन में एक बार प्रैक्टिस रखेंगे, और बहुत डिटेल से मैं आपको पूरा का पूरा कोर्स कराऊंगा। जल्दी ही इसकी मैं जानकारी आपको दूंगा, आप अवेयर रहिए और RAM JI KI PATHSHALA जुड़े रहिए। अब हम बात कर लेते हैं पूरे के पूरे पैटर्न पर। तो पैटर्न को एक बार मैं आपको यहां दिखाता हूं, आप लोग ध्यान से इस चीज को इधर देखिए।
ठीक है, ध्यान से यहां आप इस चीज को देखिए। सबसे पहले इधर देखिए, हालांकि ये नोटिस 28 जनवरी का है पर रिलीज किन्हीं कारणों से आज हुआ है। इसमें पूरी की पूरी बात लिखी गई है कि ये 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 तो ये शुरू में जो है लिखते हैं, ठीक है, वो पढ़ने का हमारा कुछ भी मतलब वास्ता आ, कुछ नहीं है। लिखित परीक्षा एक पाली की होगी, ये पूरा पैटर्न दे रखा है, जिनमें प्रश्नों की संख्या 100 होगी, समयावधि 2 घंटे होगी। परीक्षा के प्रश्न वस्तुनिष्ठ और बहुविकल्प बहुविकल्पीय प्रकार के होंगे, प्रत्येक प्रश्न का एक अंक होगा। ठीक है, यानी कि अभी आप यहां पर देखो इन्होंने क्या बोला है कि पैटर्न आपका क्या रहने वाला है कि भाई 100 क्वेश्चन है, ठीक है, 100 क्वेश्चन पूछे जाएंगे और 100 ही नंबर के वो आपके रहेंगे, जिन्हें सॉल्व करने के लिए आपको 2 घंटे का समय दिया जाएगा। और जो प्रश्नों का प्रकार होगा वह प्रश्नों का प्रकार आपका कैसा होगा, ऑब्जेक्टिव होगा, यानी कि बहुविकल्पीय प्रश्न आपको वहां पर सॉल्व करने पड़ेंगे। ये बात आपको बहुत अच्छे ध्यान रखनी है। और बहुविकल्पीय प्रश्न आदमी जब सॉल्व कर पाता है जब उसकी नॉलेज बहुत अच्छी होती है। ऐसा सुनहरा मौका आपको दोबारा नहीं मिलने वाला। आपको केवल 20-25 टॉपिक पढ़ने हैं और आपकी नौकरी लग जाएगी। तो ऐसे मौके को गंवाना नहीं है। ये जैसे ही मैं आपके समक्ष ये एक कोर्स लेके आऊंगा तो इसमें आपको जरूर एनरोल करना है, ठीक है। इसकी डेमो क्लासेस भी मैं आपके समक्ष पेश करूंगा, तो वो भी आपको देखनी है, जल्दी मैं आपको चीजें बताऊंगा, ठीक है। अब यहां पर देखो 100 क्वेश्चन है, 100 सौ नंबर के, 2 घंटे का आपका पेपर होगा, ऑब्जेक्टिव टाइप होगा। नेगेटिव मार्किंग कितनी है, नेगेटिव मार्किंग आपकी 1/4 है, यानी कि एक क्वेश्चन सही करते हो तो एक नंबर मिलेगा और एक क्वेश्चन गलत करते हो तो 0.25 मार्क्स कट जाएंगे। यानी मोटा मोटा एक बात बताएं कि एक क्वेश्चन सही करोगे तो एक नंबर मिल जाएगा और 4 क्वेश्चन गलत करोगे तो एक नंबर आपका कट जाएगा। यह बात आपको ध्यान रखनी है। कोई बहुत ज्यादा मतलब टेंशन वाली बात इसमें आपके और मेरे लिए बिल्कुल भी नहीं है, बशर्ते हमको बस जल्दी जल्दी इसकी तैयारी शुरू कर देनी है। ये बात आपको यहां पर ध्यान रखनी है, ठीक है। अभी मैं आपको आगे दिखाता हूं इसका। अब इसके सिलेबस को डिस्कस कराना शुरू करता हूं। सिलेबस में आपके कुल मिलाकर ये 26 टॉपिक हैं। यहां पर आप देखिए, इनको ध्यान से समझते रहिए, मैं आपको एक्सप्लेन करने करने का प्रयास करता हूं। राष्ट्रीय वन नीति, जो राष्ट्रीय वन नीति है वहां से प्रश्न पूछे जाएंगे। ये टॉपिक देखने में 26 लग रहे हैं, परंतु इसका विस्तार बहुत है। ये मतलब बहुत डिटेल में चीजें पढ़ी जाएंगी जिससे एक भी प्रश्न इसका ना छूटे। और मैं बहुत बहुआयामी ढंग से आप सबके समक्ष इन सब चीजों को पेश करूंगा। ये चीज आपको ध्यान रखनी है। राष्ट्रीय वन नीति, राष्ट्रीय वन्य जीव कार्य योजना, ये सब क्या है, ये एक तरह से आप लॉज कह लीजिए, है ना, एक तरह से वन विभाग से संबंधित नियम कह लीजिए, कानून कह लीजिए कि राष्ट्रीय वन्य जीव कार्य योजना, राष्ट्रीय उद्यान एवं पक्षी विहार, जितने भी भारत में राष्ट्रीय उद्यान है, वन्यजीव अभ्यारण्य है, पक्षी विहार है, उनके बारे में जानकारी हमको रखनी होगी। आरक्षित और संरक्षित वन क्षेत्र ये क्या होते हैं, कहां कहां पर है, ये सब चीजें। पारिस्थितिकी संवेदनशील क्षेत्र, यानी कि जो संवेदनशील क्षेत्र हैं इकोसिस्टम के लिहाज से उनको देखना होगा। जो एलिफेंट एंड टाइगर रिजर्व्स हैं उनके बारे में देखना है हमको, इनकी जो आपकी गणना है, गिनती है, कितनी संख्या है, इन सब चीजों को देखना है। इकोसिस्टम, इकोटोन और पर्यावरण पारिस्थितिकी संतुलन, ये टॉपिक पूरा है, इकोसिस्टम पूरा हुआ, ये टॉपिक है आपका। उसके बाद वन संरक्षण अधिनियम, ये हमने पहले ही पढ़ा था आई यूपीएसआई में, ठीक है, इसको फिर दोबारा से पढ़ेंगे बहुत अच्छे से। आपको पता है कि मैं ये सब टॉपिक कितने अच्छे से आपको करा सकता हूं और मैंने पहले भी ये कराए हैं। वन संरक्षण अधिनियम, भारतीय वन अधिनियम और वन्य जीव संरक्षण अधिनियम, ये पूरा का पूरा पढ़ाया जाएगा। जलवायु परिवर्तन क्या होता है, किस तरह होता है, इसके क्या फैक्टर होते हैं, इसका संरक्षण कैसे कर सकते हैं, और इसके लिए एक अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन हुआ था सीओपी कोप 27, इसके बारे में भी जानकारी हम पूरी रखेंगे। उसके बाद कार्बन क्रेडिट क्या होता है, मृदा और आर्द्रता, मृदा मतलब मिट्टी, आर्द्रता मतलब ह्यूमिडिटी, इसके संरक्षण संबंधी पूरी जानकारी हमको रखनी है। वनीकरण और कृषि वानिकी, वन बंदोबस्त, वन भूमि का राजस्व अभिलेखों में नामांतरण, ये बहुत, ये एक तरह से कह सकते हैं ये टॉपिक आपका जो लेखपाल संबंधी है कि भूमि का अंतरण कैसे कैसे क्या होता है, ये सब चीज है। वन आपदाओं की चुनौतियां और रोकथाम, वन उपज, वन प्रमाणन, ठीक है, मानव वन्यजीव संघर्ष, यानी कि मानवों के बीच में और वन्य जीवों के बीच में जो संघर्ष होता है, जो डेटा है, कहां कैसे होता है, कितने लोग जख्मी होते हैं, कितने लोग मारे जाते हैं, कितने जीव मारे जाते हैं, ये सब चीजें। वन दरोगा के कर्तव्य एवं अधिकार, ठीक है, वन दरोगा क्या कर्तव्य होते हैं और अधिकार क्या होते हैं, छोटा टॉपिक है, ये सब चीजें कहीं बड़े टॉपिक हैं, कहीं छोटे टॉपिक हैं। वृक्षारोपण कार्य योजना, वन पर्यावरण और उसके लाभ, वन्य एवं वन एवं वन्य जीव संरक्षण, वन संरक्षण के लिए सरकारी कानून और नीतियां। देखो ये एक टॉपिक बोल दिया इन्होंने कि वन संरक्षण के लिए सरकारी कानून और नीतियां, तो इसमें बृहद स्तर पर जितने भी कानून और जितने भी पॉलिसीज हैं वो सब आपको यहां पर पढ़नी होंगी। भारतीय अर्थव्यवस्था में वनों का योगदान, ये कितना अच्छा टॉपिक है। वन पारिस्थितिकी और भारतीय कृषि प्रणाली और फसल चक्र, यानी कि भारतीय कृषि प्रणाली क्या है और क्या फसल चक्र है, ये 26 टॉपिक हैं। कहने मात्र के लिए 26 टॉपिक हैं, पर इनका जो स्तर है या जो इनका विस्तार है वो बहुत वृहद है, तो इन सब चीजों को हम बहुत अच्छे से देखेंगे। आप बस थोड़े दिन वेट कीजिए और जल्दी ही आप सबके समक्ष ये चीजें मैं लेकर प्रस्तुत हो जाऊंगा। इसकी टेस्ट सीरीज वगैरह सब चीज आपके सामने पेश होगी, सब चीज आपके सामने निकाली जाएगी। आप लोग साथ देते रहिए, वन दरोगा में सिलेक्शन आपका जरूर होगा। इसी अच्छी बात के साथ आप देख रहे थे RAM JI KI PATHSHALA। मैं हूं राम भारद्वाज। जय हिंद, जय भारत।